दोस्तों welcome back to the plant coach YouTube channel. तो दोस्तों आज बात करेंगे अपन succulents और cactus पर। Cactus दोस्तों वही होते हैं जो अपन बचपन से सुनते हैं, जो मरुस्थलों में होते हैं, जहाँ कम पानी होता है, उनमें पत्तियाँ कांटों में बदल जाती हैं। और succulents होते हैं वे पौधे जिनको कम पानी चाहिए या वो समय के साथ में बहुत छोटी वैरायटी बन जाते हैं, इनको पानी कम चाहिए, टेम्परेचर की इनकी रिक्वायरमेंट कुछ अलग होती है। तो दोस्तों आज बात करते हैं इन कुछ इन्हीं पौधों पर। तो दोस्तों ये मेरे पास हैं दोनों cactus हैं। Cactus में दोस्तों सबसे अच्छी बात ये होती है कि ये फ्लावरिंग भी करते हैं और काफ़ी अच्छे अच्छे इनके फ्लावर्स कलर्स में इनकी फ्लावरिंग होती है और बहुत ही वैरायटीज़ आजकल मार्केट में अवेलेबल हैं। और इसी तरह से यदि अपन बात करें succulents की, तो succulents में दोस्तों ये सीडम की एक वैरायटी है, चॉकलेट सीडम में है, ये है कैम्प फायर क्रेसुला, ये है हावर्थिया, ये सबसे कॉमनली यही मिलता है। और ये जैसे हावर्थिया आप देख सकते हो ये अच्छा बढ़ाया हुआ है। और ये है गैस्टीरिया। तो इसमें इनमें दोस्तों क्या होता है ना कि सभी अपने आप धीरे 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 बढ़ते रहते हैं और साथ में नए बेबी प्लांट इनमें होते रहते हैं। जिस तरह से आप इसमें देख सकते हो कि ये जो गैस्टीरिया है इसके अंदर से कि कितने सारे बेबी प्लांट निकल रहे हैं। और धीरे धीरे जब अपन को ये लगे कि हाँ ये पौधा अपने जो बच्चे हैं वो धीरे धीरे बड़े हो रहे हैं, उनको न्यूट्रिशन अच्छा मिल रहा है, तब आप इनको अलग कर सकते हो इनसे। ओके, अब दोस्तों मेनली बात ये होती है कि हमारे जो succulents होते हैं वो मर जाते हैं, क्या कारण होता है उनके पीछे? तो दोस्तों सबसे मेन रीज़न होता है कि उनमें पानी की दिक्कत चलती है। जब भी आप पानी दो तो एक बार पानी देने के बाद में कम से कम तीन चार दिन और नहीं तो एक वीक का इंतज़ार कीजिए। उसमें सबसे मेन रोल ये होता है आपकी सॉइल कैसी है। जैसे हम यदि राजस्थान की बात करें तो हमारे राजस्थान में बालू मिट्टी होती है जो पानी बिल्कुल भी होल्ड नहीं करती है। तो उसके लिए हम रेशियो बनाते हैं थर्टी परसेंट जो हमारी जो नॉर्मल जो गार्डन सॉइल है वो मिलाते हैं, थर्टी परसेंट उसके अंदर हम सैंड मिलाते हैं और उसी के अंदर थर्टी परसेंट के अंदर हम vermi compost या cocopeat जो होते हैं उनका हम cocopeat थोड़ा सा मिला के उसको और vermi compost मिला लेते हैं, उससे उसमें न्यूट्रिशंस की सप्लाई होती रहती है। उससे दोस्तों नई ग्रोथ भी धीरे धीरे आपको दिखती रहेगी और आपका पौधा धीरे धीरे अच्छा बढ़ता रहेगा। अपने हाथ पर कंट्रोल रखें, क्योंकि आप पानी डालने के लिए बड़ा मग का यूज़ ना करें, उससे ये होगा कि आप ज़्यादा पानी डालेंगे और पौधा ख़राब होने के चांस बढ़ते जाएंगे। पौधों को डिवाइड करने का दोस्तों बहुत ही इजी मेथड होता है। जैसे ये हावर्थिया है, सबसे यदि कोई succulents जो हैं उनको परचेज़ करके शुरू करना चाहता है कि मुझे succulents का शौक़ है तो हावर्थिया सबसे बेस्ट होता है। अब जैसे इसमें तीन चार पौधे दिखाई दे रहे हैं, इसको आप बाउल से बाहर निकालिए और ये एकदम हल्के हल्के इनको हाथों से आप आराम कर, आराम से इनको अलग कर सकते हैं और बहुत ही ईजिली ये अलग हो जाते हैं। ये सबसे बेस्ट प्लांट होता है जो आपको सिखा देगा कि हाँ आपको कैसे succulents की केयर करनी होती है। अब दोस्तों यदि मैं आपको दिखाऊं मेरे पौधों में कैसी नई ग्रोथ है, क्या कुछ और है, तो ये देखिए आप जो cactus है उसके अंदर आप ये थ्रोन से पूरा भरा हुआ है। ये आपको जो एकदम लाइट कलर का एरिया दिखाई दे रहा है, लाइट ग्रीन, ये सारी नई ग्रोथ है इसके अंदर। और यदि अपन इस cactus की बात करें तो आप एकदम ऊपर जो रेड एरिया देख रहे हैं, जो थ्रोन्स बढ़ रहे हैं धीरे धीरे, तो ये सारी इसके अंदर नई ग्रोथ है। उसी तरह दोस्तों यदि अपन गैस्टीरिया की बात करें तो इसके अंदर आप जहाँ से आपको सॉइल के अंदर नया चेंजेस दिखाई दे रहा है, जैसे सॉइल का स्पॉट बना हुआ है लीफ पे, तो ये इसके अंदर नई ग्रोथ है। दोस्तों यदि अपन succulents के प्राइसेस की बात करें तो आपको मार्केट में सौ रुपये से succulents मिलना शुरू हो जाते हैं। उसके बाद में इनके साइज़ पे, इनकी क्वालिटी पे और पॉट की क्वालिटी पे ये डिपेंड करता है। ये फिक्स नहीं होता कि ये पौधा इतने रुपए में ही मिलेगा, उसी तरह इनकी प्राइसेस अलग-अलग रहती हैं। गर्मियों में succulents को रखना थोड़ा कंफर्टेबल नहीं होता है, क्योंकि जब बहुत ज़्यादा गर्मियाँ चलती हैं, लू होती हैं, तो उसमें टेम्परेचर कम होता है। इनके लिए सबसे जो मेंटेनेंस वाला जो टेम्परेचर होता है इनका, और सबसे बेस्ट जो टेम्परेचर इनको सूट होता है वो होता है तीस से पैंतीस डिग्री के बीच में। तो उसमें ये अच्छी ग्रोथ करते हैं और ये एकदम अच्छे से बढ़ते हैं। ये जैसे ये एक रेसुला कैम्प फायर है, इसके अंदर आप वेरिएशन देख रहे हो जी, ये लाल और ग्रीन शेड है इसके अंदर। और जैसे ये हावर्थिया है तो इसके अंदर भी आप जो ये नई नई कलियां देख रहे हैं, ये सारा का सारा नई ग्रोथ है आई हुई है इसके अंदर। पानी का ध्यान रखें अपने पौधे के अंदर हमेशा, जो Soil mixture बना रहे हैं वो सही बनाएं। और यदि आपको लगे कि मेरा पौधा ख़राब हो रहा है तो उसको मिट्टी से अलग कर दीजिए और दो तीन दिन उसको हल्की छाँव में रखें। उससे क्या होगा, पौधा वापस से जीवित होने लग जाएगा। ओके दोस्तों, कुछ इस तरह से आप अपने succulents की केयर कर सकते हो। आप succulents को डिवाइड भी कर सकते हो, cactus को भी डिवाइड कर सकते हो। इन सभी में फ्लावरिंग होती है, किसी में कम समय के लिए होती है, किसी में ज़्यादा समय के लिए होती है। तो दोस्तों ये आज मेरा एक वीडियो था succulents और cactus के ऊपर। तो दोस्तों कैसा लगा आपको वीडियो, आप लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.